अगवान बजरंग बली जो है वो नाराज है बीजेपी पे बजरंग बली की गदा तो उनके इसर पर पड़े है आज अपके बीजेपी के करनाटक का चुनाव प्रचार जोरो पर था इस बीच कॉंग्रेस ने अपना घोशना पत्र जारी किया जिसमें बजरंग दल को बेन करने की बात कही गई बीजेपी को बैठे बैठाए एक मुद्दा में लिया बजरंग दल से कहानी बजरंग बली पर आ दी इसके बाद से पिये मोदी ने अपनी सभाव में जै बजरंग बली का घोश कर पॉलिटिकल लाइन सेट कर दी भाजपा ने बजरंग दल को बैन करने को बजरंग बली के अपमान से जोड़ा बीजेपी नेताओं को लगा कि करनाटक चुनाओं में बजरंग बली का मुद्दा उनके लिए संकट मोचक बन कराया है लेकिन कॉंग्रेस के जमीनी नेता दीके श्रीकुमार के सामने बजरंग दल का मुद्दा फीका पड़ गया कॉंग्रेस ने बजरंग दल के मुद्दे को हावी नहीं होने दिया फ्रश्ट चार का मुद्दा उठाया एक तरफ जहां भाज़पा के नेता जै बजरंग बली के जैकारे लगा रहे थे तो वहीं दूसरी तरफ कॉंग्रेस 40% सरकारा का नरा लगा रही थी कहा गया कि करनाटक में बोमई सरकार कमिशन वाली सरकार है कॉंग्रेस नेताओं ने महंगाई के मुद्दे के उठाया वोटिंग से पहले तो कॉंग्रेस ने गजब का भियान चलाया सिलेंडर को पूजा करने के बाद कॉंग्रेस के नेता वोट डाल ले गए कॉंग्रेस नेताओं की मेहनत ने इस बार के चुनाओं में मुद्दा बजरंग बली नहीं बनने दिया बलकि प्रश्टचार, कमिशन और महंगाई को आम जंता के बीच मुद्दा बनाया भाजपा के हार के पीछे एक और बड़ा कारण है चेहरा इस्थानिय चेहरे पर भाजपा ने चुनाओं नहीं लड़ा ये दुरप्पा भाजपा के बड़े नेता हैं लेकिन बीजेपी ने उन्हें मुख्यमंतरी पत से हटा दिया जिसका बड़ा खामियाजा उठाना पड़ा है पिये मोदी के चेहरे पर चुनाओं लड़ा गया लेकिन जंता ने अस्थानिय नेता और अस्थानिय मुद्दे को अधार बना कर वोट किया और अब जो परिणाम आये हैं वो आपके सामने है हलाकि राजनितिक पंडितों का ये भी मानना है कि बजरंग दल का मुद्दा भले ही करनाटक में फीका पड़ गया हो लेकिन आने वाले समय में जो चुनाओं होने वाले हैं ये मुद्दा बड़ा होगा और आगे भी बीजेपी इस मुद्दे पर हिंदी पट्टी के राज्यों में जब चुनाओं होंगे तो लीड लेने की कोशिश करेगी करनाटक में उठे बजरंग बली के मुद्दे की गून शूपी में भी सुनाई दी थी जहां निकाय चुनाओं के आज परिणाम सामने आये हैं जिसमें बीजेपी एक तरफा जित्ती हुई नजर आ रही है लेकिन करनाटक की हार बड़ी है करनाटक साउथ में कलोताय सराज्य है जहां भाजपा की सरकार थी लेकिन अब नहीं है बाकि आप इसके बारे में क्या सोचते हैं बजरंग बली का मुद्दा करनाटक की चुनाओं में बीजेपी को फाइदा क्यों नहीं दिला पाया इसके बारे में आप अपनी राए हमें कमेंट करके ज़रूर बताये और तमाम अप्डेट्स के लिए आप देखते रहिए एबीपी लाइव